Hello guys, welcome to abroad jobs. आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं माल्टा के कंस्ट्रक्शन जॉब के बारे में। आज मैं आपको जिस कंपनी के बारे में बताने वाली हूं उस कंपनी में आपको बहुत सारी कंस्ट्रक्शन रिलेटेड जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। जैसे आपको कंस्ट्रक्शन लेबरर की जॉब हो गई, इलेक्ट्रीशियंस की जॉब हो गई, प्लम्बर की जॉब हो गई, आपको ब्रिक लेयर की जॉब हो गई और भी बहुत सारी वहाँ पर आपको जॉब्स देखने के लिए मिलेंगी। तो अगर आपको जानना है कि वो कंपनी कौन सी है और उस कंपनी में आप कैसे उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपसे क्या रिक्वायरमेंट मांगी जा रही है, ये सारी डिटेल और इन्फॉर्मेशन के बारे में अगर आपको जानना है तो पूरी डिटेल को एंड तक जरूर देखिएगा। और अगर आपको हमारी ये यूज़फुल इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। गाइस, जैसा कि आप जानते ही हैं कि आज हम लोग माल्टा के कंस्ट्रक्शन जॉब के बारे में बात कर रहे हैं और आपको ये भी पता होगा कि कंस्ट्रक्शन जॉब कितना पॉपुलर होता है। वो माल्टा की बात की जाए या कोई अलग कंट्रीज़ की बात की जाए, हर जगह आपको कंस्ट्रक्शन की ज़रूरत पड़ती है। तो आज हम लोग जैसे कि बात कर रहे हैं माल्टा के कंस्ट्रक्शन जॉब की, तो उसके लिए आपको चाहिए होगा यूरोपास का सीवी और कवर लेटर। तो जल्दी से अपना एक यूरोपास का सीवी और कवर लेटर बना करके तैयार करवा लीजिए। अगर आप बनाने नहीं जानते हैं तो जल्दी से आप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे हमें भी कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारी टीम आपको एक प्रोफेशनल यूरोपास का सीवी और कवर लेटर बना करके प्रोवाइड करेगी। तो गाइज, आज हम लोग बात कर रहे हैं माल्टा के कंस्ट्रक्शन जॉब के बारे में और मैंने जैसा कि आपको बताया कि वहां पे आपको कंस्ट्रक्शन लेबरर की जॉब, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन, ये सारी जॉब्स अवेलेबल मिलेंगी। तो चलिए अब मैं आपको रिक्वायरमेंट भी बता देती हूँ कि इन जॉब्स में अगर आपको अप्लाई करना है तो आपसे क्या क्या रिक्वायरमेंट की एक्सपेक्टेशंस रखी जा रही हैं। अगर आप एट पास भी हैं तो भी आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि कंस्ट्रक्शन की जॉब के लिए कोई हायर क्वालिफिकेशंस की एक्सपेक्टेशंस नहीं मांगी जाती हैं, इसीलिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है अगर आपके पास तो भी आप आराम से इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गाइज, आपकी बेसिक कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है अगर आप फॉरेन जा करके काम करना चाहते हैं तो। और गाइज, अगर आपके पास इन फील्ड्स में एक दो साल का experience है तो भी बहुत अच्छी बात है, आपका जॉब में सेलेक्ट होने का चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप आराम से इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं अगर आप ये सारी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकते हैं तो। तो चलिए देर ना करते हुए मैं आपको अपने लैपटॉप स्क्रीन पर लेकर के जाती हूँ और दिखाती हूँ कि ये कंपनी कौन सी है और वहाँ पर अभी कौन कौन सी जॉब्स और अवेलेबल हैं और कैसे आप उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मेरे लैपटॉप स्क्रीन पे।
गाइज, आप लोग देख सकते हैं कि अभी हम लोग आईसीआई लिमिटेड माल्टा के ऑफिशियल वेबसाइट पेज पर हैं। इस पेज से आप इस कंपनी के बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं कि ये कंपनी किस फील्ड में काम करती है, कैसे काम करती है, कब से काम करते हुए आ रही है। अबाउट अस में यहाँ पर अगर आप गौर करिएगा तो आपको देखने के लिए मिलेगा स्टैब्लिश्ड इन 2001।
मतलब ये कंपनी 2001 से काम करते हुए आ रही है, इतने सालों से ये अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करवा रही है। नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करिएगा तो ये किस किस सेक्टर में, किस किस फील्ड में मतलब किस तरीके का काम करती है, ये सारी जानकारी भी आप यहाँ से ले सकते हैं। जैसे कि रियल इस्टेट का काम, डिज़ाइन बिल्डिंग का काम करती है, नीचे इनका पोर्टफोलियो में कैसा काम करती है, ये सारी मतलब आपको पिक्चर्स भी दिखाई गई हैं कि ये कैसा काम, कैसी सर्विसेज प्रोवाइड करवाती हैं। यहाँ से अगर आपको इनको आ, मतलब कि क्वेरी जनरेट करना है या कुछ जानना है तो आप यहाँ से इनको मतलब कांटेक्ट कर सकते हैं। लेकिन हम लोग को जॉब के लिए अप्लाई करना है तो आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे करियर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली करियर वाले पेज पे आ जाइएगा। यहाँ पे आप करियर वाले पेज पे नीचे की तरफ स्क्रॉल करिएगा तो आपको देख सकते हैं इलेक्ट्रीशियन की जॉब देखने के लिए मिल रही है, बिल्डर्स, स्टील फिक्सर, ब्रिकलेयर्स की जॉब है, प्लम्बर की जॉब है, नीचे construction worker, labourer, tile layer की जॉब है, ऑफिस कलर की जॉब है, आर्किटेक्चरल टेक्नोलॉजिस्ट की जॉब है। ये सारी जॉब्स आपको इस कंपनी में अवेलेबल मिलेंगी क्योंकि ये कंपनी इंजीनियर से रिलेटेड मतलब कि ज़्यादातर आईटी सेक्टर से रिलेटेड ये मतलब यहाँ पे जॉब्स अवेलेबल होती हैं। तो अगर आपको प्लम्बर की जॉब के लिए अप्लाई करना है तो देख सकते हैं आप। राइट हैंड साइड में आपको यहाँ पर ईमेल एड्रेस देखने के लिए मिल रहा है। यहाँ ईमेल एड्रेस पे आपको क्लिक करके सीवी और कवर लेटर को सेंड करना है। तो सब्जेक्ट में आप जिस भी जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस जॉब का नाम फिल कर दीजिएगा। जैसे प्लम्बर की जॉब के लिए अप्लाई करना है तो प्लम्बर या इलेक्ट्रीशियन फिल कर दीजिए। ईमेल के कंटेंट में आपको कवर लेटर को पेस्ट कर देना है और सीवी को अटैच करके इनको ईमेल सेंड कर देना है। इतनी आसानी से आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो देर मत करिए, जल्दी से इन जॉब्स के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए।
तो गाइस जैसा कि आपने देखा कि कितना सिंपल प्रोसेस है, बस दो मिनट में आप उन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको इस कंपनी के वेबसाइट पर जाना है और आराम से वहाँ से डायरेक्टली अपना सीवी और कवर लेटर उनको सेंड करके डायरेक्टली उस जॉब के लिए अप्लाई कर देना है। तो देर मत करिए, जल्दी से अपना एक यूरोपास का सीवी और कवर लेटर बनवाइए और इन जॉब्स के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दीजिए। और अगर आपको हमारी ये यूजफुल इन्फॉर्मेशन पसंद आए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then see you, tata.